चौद्वी कहानी इस्राइली लोगून को जंगल में भटकुन तब इस व्योज की सीने परवत में पुजनाग लगवग एक सालाग बाद परमेशरोग बादलोग टालूवाँ भटे हगिल का है यो तब इस्राइली बादलाग पचिल पचिल कनान देशार नजीक पुजनान और वाँ बादलोग टालू रुग्यो परमेशर अबरहाम इसाग और याकूब थें वादा कर रक्चो की उव वादाग देश में उनर वनसजुन दियूल लेकिन उबख़त वाँ बहुत जातीग लोग रूँच उन कनानी कहलूँच इन कनानी लोग परमेशर अरादना ने कर्शा और उनर आगया ने मान्चा उन जुट्टा देपतान की पुज कर्शा और बहुत बुर काम लकर्शा परमेशर अरेलिक इस्रादी लोगून थक्योच जब तुम उबदाग देश में जाला तो वाँ सब कनानी लोगून छुटकारा पालिया उनर संगती जन रख्या और ने उनर दिगाड ब्या करिया तुम उनर सौमूरतीन पुट तरेकाल नास कर दिया अगर तुम मेरे हुक रुबे बटे एक एक कर्विन बार आदिम सुनियान और मुशाल उनुन भेद लिन्खिन भिच्चे तब उनुन ले क्योच तुम जाए भरेन उन देशाग बार में निकी को पत्तो पानी लगाया कि वाँ लोग कतुक ताकतवर शन या कमजोर उन बार आदमेन ले पुर कना देश में हर एक चीजों के पत्ता लगाया भरेन चालीस दिनाग बाद उन मुशाक पास लोटायान उनुन ले बताच वाँख फल देखा उन देशाग पैदावार इतुक बढ़िया छे कि वाँख चीजों में के कमी नहतिन लेकिन दस लोग उन ले इस क्योच उनार नगर बहुत मजबूत है और उन लोग लंबा चोड़ चान अगर हम उनुन में हमला करूँ तो जरूर उन हमुन हरा दियाल और हमुन मार डालाल तब भेद दिन वलान में बटे कालेब और यहुसुल लोगुन समजून के इन के उच डराजन हम जल्दी उन देश में हमला करूँ तो सब उन कवजा में कर सकनूँ किले की परमेश्वर हमार दगार चन लेकिन लोगुन ले कालेब और यहुसुक ने सुनी। उन मुसाक और हारुन थे यो कैवरें चरचड़ाट करूँ लागयान। तो हम उन यो खतानाक जाग में लेवरें आचा। हम उन मिस्टी देश में रूँचू। अगर हम यो कनान देश में हमला करला तब उन हमर सैनि और नंतिनान ले गुलाम बना लियाल और हम उन मार दियाल यो है निक्ष है कि हम अजी ले मिस्री देश खिन लोड़ जानू और उनुन ले आपस में सला करशे की हम कैसे अफ़न नेता चुन भिरें पूग देगाड मिस्री देश खिन वापस लोड़ जूँ ला जब उन लोगों ले क्योश तब परमिशर और बहुत रीस आज उन मिलाप वाल तंबू में आज और पूल क्योश तुम उन ले मेर खिलाब पाप करशे एक कारण तुम सब यो जंगल में भटकने रोला हर एक जन जो बीच सालोग याँ उहे जाद उम्रोग छे वा मर्यालो और कभेल उ देश में नीजान पाल जो में तुम मून दी छो सिर्फ कालेब और यहुशू उमें परवेश कराला जब लोगण ले परमेश्वक इसकून सुण चे तो उन दुखी भ्यान किलेखी उनून ले पाप करशे एक कारण उनून ले कानानाख लोगण में हमला करनाख फैसला करशे मूस ऑल उनून न जानाई चेतावनी दीश किलेखी परमेश्वर उना दिगाड नहतिन लेकिन उन्हों ले मुसाइक ने सुनी परमेश्वर यो हमला में उन्हार दिगार नीचो एक कारण कनानी लोगों ले उन्हों हरा दीच और उन्हों में बटे बहुत उन मार दीच तब इजराली लोग कनान बटे वापस आ गया और चालीस सालों तक इत्खे उत्खे भटकने रॉला इजराली लोगों का चालीस साल तक जंगल में भटकना द्वारान परमेश्वर ले उन्हों जरुरतून पूर करशे उल उन्हों की स्वर्गे बटे मनना दीच तब ब्याल बखत्वां बहुत बटे उड़िभेन आयान और उन्ह सब तंबुन का चारों तरफ बैड़ गया उन्हों ब्याल इजराली लोगों ले पेड़ भर उन्हों सिकार खाज चालीस साल तक परमेश्वर उन्हार कपड और जुद्तान बचाज यां तक की परमेश्वर उन्हार पिंखिन समतकारी रूपा ले चाटान बटे पान निकल छे लेकिन एक बार जब लोगों का पास पिंखिन पान नीचे हो परमेश्वर उन्हों मुसा थे क्योच चाटान थे बात करून है पान निकलूल तब मुसाली बात ना करी अपुन हाताग जांठाली दूबार चटान में मार छे इसके उल परमेशों का पान कर छे और सबुन का पिंखिन चटान भटे पान निकलून लाग छे लेकिन परमेशोरस मुसा देखवन गुसा आच और उल क्योच खिला की तैल इस कर छे एक कारण वादाक देश में निजान पाले जब इस्राइली लोग चाली साल उन तक जंगल में भटक निया रियान तब जिनून ले परमेशा खिलाब पाप करिनाग जो उन सब मर गया तब परमेश रहल उन लोगों फिर वादाक देशा क सरदाक नजिक तक ले गयान तब मुसा बहु यो वादा लग करिनाग जो कि एक दिन उन लोगों का पास मुशाग ज़स एक बहुशे वक्ता भिजोल। एक बाद मुसा लोगों छोड़ भिरन नबो नामाग पहाड में ग्यो और वाँ परमेश रल मुसा तक जो यो पार उन देश से जैस दिनाक मेल अबरामा को अन्सित हैं वादा कर रख जो वाँ तैनी जा सकले किले की तेश यो देश देखून। तब परमेश वाँ भटे मुसा पूर कनान देश दिखाज। तब प्रभु कैनाक वचनाक अनुसार मुसा वाई मर गयो मुसाक मरनाक बाद इस्राली लोगों ले उखिन तीस दिन तक सोग या अगवा बन गयो यह उसु एक निक अगवा छो किले की उल परमेश वर में भरोस कर छे और उनरी बातुन मान छे